नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं कि आप सब मजे में होंगे। तो यार आज की वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे दो रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। आशा करता हूं कि आप मुझे निराश नहीं करेंगे। तो पहली रिक्वेस्ट ये है कि यार आप कभी भी वीडियो को डाउनलोड मत किया करो, क्योंकि जब भी आप वीडियो को डाउनलोड करते हो तो इससे हमारा बहुत बड़ा नुकसान होता है, ठीक है। और सेकंड बात कि आप तभी वीडियो देखना अगर आपको ये वीडियो पूरी देखनी हो, ठीक है। मतलब हम वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा छोटा करने की कोशिश करेंगे जिसके अंदर हम सारा कंटेंट आपको दे सके। तो आप वीडियो को जब बैठ देखने बैठते हो तो इसे एक स्ट्रेच के अंदर में पूरी वीडियो को देख लिया करो, ठीक है। अ, तो आशा करता हूं कि आप हमें निराश नहीं करोगे। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं fromhomecoming की। अब ये जो fromhomecoming एक poem है, इसे आर PARTHASARTHY ने लिखी है। इनका पूरा नाम राजगोपाल PARTHASARTHY है और इनका बर्थ हुआ था 1934 में तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली में। इन्होंने अपने प्राइमरी एजुकेशन पूरी की डॉन बॉस्को हाई स्कूल में, इसके बाद सिद्धार्थ कॉलेज मुंबई से, और फिर इसके बाद वो अपनी फर्दर स्टडीज़ के लिए चले गए इंग्लैंड, जहाँ पे उन्होंने लीड, अ, लीड्स यूनिवर्सिटी से एजुकेशन पूरी की। उसके बाद उन्होंने अलग-अलग जगह पर अलग-अलग काम किए, जो कि आपकी स्लाइड्स में आप देख सकते हो। अब इस स्लाइड में इनके कुछ काफ़ी अच्छे वर्क्स के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है। तो अगर आप इसे भी स्वाद अनुसार याद कर लो और एग्जाम के अंदर में लिख कर आ जाओ तो एग्जामिनर बाबा खुश हो जाएंगे, ठीक है। तो अब तक हमने बात की अबाउट द पोइट, यानी कि आर PARTHASARTHY से जान पहचान। अब शुरू करते हैं poem के साथ। तो अब ये देख लेते हैं कि ये poem बेसिकली किस रेफरेंस में लिखी गई है, ठीक है। यानी कि poem पढ़ने के लिए, आगे इसके टेक्स्ट को पढ़ने के लिए हमें अपने सबकॉन्शियस माइंड के अंदर में क्या इमेज या क्या पिक्चर लेके चलना है, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं। तो होता क्या है कि आर PARTHASARTHY जो कि पोइट हैं, वो काफी समय तक यूके में रहकर इंडिया वापस आए होते हैं। तो उनके मन में बहुत सारे एक्सपेक्टेशंस होते हैं। अब इसको आप कैसे रिलेट करना, आप ये बस सोच के चलो कि जब कभी आप बाहर से आते हो, ठीक है, तो आपके मन में भी बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस होती हैं अपनी जगह को लेकर के, ठीक है। जैसे मैं काफ़ी समय तक हॉस्टल में रहा, ठीक है, मैं, मैंने अपनी स्कूलिंग जवाहर नवोदय विद्यालय से पूरी की है, तो 7 सालों तक मैं वहीं पर रहा। तो कभी-कभी घर आना होता था, साल में सिर्फ 3 बार हम घर आते थे। तो होता क्या था कि जब भी हमें छुट्टियां मिलने वाली होती थी तो हम बहुत सारी हमारी एक्सपेक्टेशंस होती थी अपने घर से लेकर के, घर के आसपास के माहौल से लेकर के, दोस्तों के लिए और भी बहुत सारी चीज़ें, तो बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस होती थी, ठीक है। तो कई बार क्या होता है कि आप एक्सपेक्टेशंस आपकी बहुत हाई चली जाती हैं, लेकिन रियलिटी बहुत लो होती है, ठीक है। तो ऐसा ही कुछ यहाँ पे आर PARTHASARTHY के साथ होने वाला है आगे।
तो मैं तो ऐसे फील, मैं तो इस तरीके से इस poem को खुद से, अ, जो है वो रिलेट करके देख पाता हूँ। आप में से कितने लोग बाहर रहकर पढ़े हैं, कितने हॉस्टल्स में पढ़-, रहकर पढ़े हैं, अ, इसके बारे में आप कमेंट बॉक्स के अंदर में मुझे ज़रूर बताइएगा। I would be very happy. ठीक है, तो इसी फीलिंग के साथ और एक्सपेक्टेशन को लेकर के आर PARTHASARTHY इंडिया अपने घर तमिलनाडु वापस आते हैं, लेकिन उनकी उम्मीदों पर पानी फिर जाता है। जो कुछ भी वो यहाँ फील करते हैं, देखते हैं, वो सब उनकी एक्सपेक्टेशन से बिल्कुल अलग होता है। उन्हें ऐसा लगता है कि वो अपने घर पर वापस आए ही नहीं, और फिर वो परेशान होकर लास्ट में ये सोचते हैं कि भैया जितनी भी मैंने प्लानिंग की, जो कुछ सोच के एक्सपेक्टेशंस के साथ मैं भारत आया था, अपने घर आया था, वो सारी चीज़ें तो अब फेल हो गई हैं, उनके ऊपर तो पानी फिर गया है। ठीक है, तो अब जो है मैं सारी लाइफ को कैसे जीऊँगा, अनसर्टेनिटी के साथ जीऊँगा। अब अनसर्टेनिटी का मतलब क्या है कि अब वो लाइफ के अंदर में सोचते हैं कि मैं कुछ भी प्लानिंग करके नहीं करूँगा, जो कुछ भी होगा, ज़िंदगी जैसे भी चलेगी मैं वैसे ही जीऊँगा, मैं ज़िंदगी के साथ चलता रहूँगा। ठीक है, तो जब आप इस poem को पढ़ो आगे तो आप अपने सबकॉन्शियस माइंड में यही चीज़ सोच के चलना कि ऐसी कुछ पिक्चर है जो कि आप poem के अंदर में पढ़ने वाले हो। ठीक है, तो अब इस poem को मैंने डिवाइड किया है कुछ पार्ट्स में। जैसे कि पहला पार्ट है वो तब का सीन बताता है, तब के, अ, सीन को रिप्रेजेंट करता है जब वो इंडिया में लैंड हुए होते हैं और अपने घर की तरफ जा रहे होते हैं। ठीक है, सेकंड पार्ट है वो उस सीन को रिप्रेजेंट करता है जब वो अपने घर पहुँचते हैं और वहाँ पर देखते हैं चीज़ों को। थर्ड पार्ट है जब वो अपनी लैंग्वेज को महसूस करते हैं कि अब जो लैंग्वेज वो बोलते थे, जो लैंग्वेज वो समझते थे, जो लैंग्वेज उनके दिमाग में थी, जो पिक्चर उनके दिमाग में थी कि मेरी तमिल लैंग्वेज ऐसी है, यहाँ पर आकर उनकी एक्सपेक्टेशंस पे पानी फिरता है और एक ही बार में उनको झटका लगता है कि भाई तमिल भी बहुत ज़्यादा चेंज हो गई है। ठीक है, अब तो उनको अपनी लैंग्वेज भी अनजान लगने लगी। ठीक है, तो ऐसा होता है। तो थर्ड पार्ट में हम ये डिस्कस करेंगे। और फोर्थ और लास्ट पार्ट जो है उसके अंदर हम डिस्कस करेंगे कि इन सब चेंजेस का उनके ऊपर क्या असर पड़ता है। ठीक है, फिर उनकी ज़िंदगी किस तरीके से वो सोचते हैं कि मैं अपनी लाइफ को किस तरीके से जीऊंगा, जो कि हमने पहले अनसर्टेनिटी वाला एक पॉइंट डिस्कस किया है। तो सबसे पहले देखते हैं इन लाइंस को जो कि रिप्रेजेंट करती हैं तब की सिचुएशन जब वो इंडिया में जस्ट आते आते हैं और अपनी घर की तरफ जा रहे होते हैं। इन लाइंस को भी हम दो तरीकों से पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि इसके लिटरल इंटरप्रिटेशन क्या है, उसके बाद हम देखेंगे कि इनका रियल मीनिंग क्या है। लिटरल इंटरप्रिटेशन मतलब कि एज इट इज़ जो english में लिखा हुआ है उसे मैं आपको बताऊंगा कि हिंदी में क्या बोलेंगे इसको, या हिंदी में इसका क्या मतलब है, और इसके पीछे और उसके बाद सेकेंडली हम रीड करेंगे कि इन लाइंस के थ्रू जो पोइट है वो क्या बोलना चाहता है। तो आइए सबसे पहले इसके लिटरल इंटरप्रिटेशन को देख लेते हैं।
तो इसके लिटरल इंटरप्रिटेशन ऐसे है कि बेसिकली सीन क्या है कि पोइट अभी अभी इंडिया आया है और वो अपने घर की तरफ जा रहा है, ठीक है। तो घर की तरफ जाते हुए वो रास्ते में क्या देखता है कि जो इवनिंग है वो बहुत ज़्यादा डल है, ठीक है, और इवनिंग फुल ऑफ डस्ट है, और जो सड़क है इसके ऊपर बाहर उसे अपनी कार की खिड़की से दिख क्या रही है कि इवनिंग फुल ऑफ डस्ट है और इसके ऊपर जो ट्रैफिक है उसने इवनिंग को ऐसा बना रखा है। और महसूस क्या होता है इसे कि सड़क के ऊपर बस पेयर्स ऑफ ओबेस हेडलाइट्स हैं। ओबेस का मतलब क्या होता है? फैट, यानी कि वो कार से बाहर देखता है तो उसे दो ही चीज दिखती है। पहली चीज कि ट्रैफिक ने इवनिंग को डस्टी कर दिया है, मतलब ट्रैफिक के कारण जो शाम है उस समय चारों तरफ धूल ही धूल है। दूसरी चीज उसे ये दिखती है बाहर कि वो जहां कहीं भी देख रहा है उसे बस बड़े-बड़े से पेयर ऑफ हेडलाइट्स दिख रहे हैं जो कि कार के आगे लगे होते हैं। ये तो हो गई उसके लिटरल इंटरप्रिटेशन। अब देख लेते हैं कि पोइट बेसिकली इन लाइन से कहना क्या चाहता है। तो पोइट दरअसल कहना यह चाहता है कि जिस भारत या जिस घर की कल्पना उसने की थी वो तो उसे भारत में अब दिखा ही नहीं। वो इतने समय बाद इंडिया आया तो उसने किसी और इंडिया को या अपने होम टाउन को इमेजिन किया हुआ था जो कि उसके मन में बसा था, लेकिन उसे यहाँ ऐसा कुछ मिला ही नहीं। उसे ऐसा लगा कि he is no longer of himself, यानी कि अब वो अपना खुद का रहा ही नहीं, ठीक है। और वही बदलाव उसे शाम की ट्रैफिक में भी नजर आता है, ठीक है। जो बदलाव उसे महसूस होता है ना अपने अंदर कि अब मैं अपना ही नहीं रहा, मैं बदला बदला सा हूँ यहाँ पे, ऐसा लग रहा है कि सब कुछ अनजाना अनजाना सा है मेरे लिए, तो वही बदलाव उसको शाम के ट्रैफिक में भी नजर आता है। पहले उसे सड़क पर शाम के टाइम लोग ज़्यादा और मोटर्स कम नजर आते थे, ठीक है, या आते होंगे, हम ऐसा मान के चलते हैं कि पहले उसे सड़क के ऊपर लोग ज़्यादा और मोटर्स कम नज़र आते होंगे। अब ट्रैफिक ज़्यादा नज़र आता है, मोटर्स ज़्यादा नज़र आते हैं और लोग कम नज़र आते हैं। इसीलिए उसने लिखा है ना कि उसे सड़क के ऊपर क्या दिख रहा है, उसे सड़क के ऊपर पेयर ऑफ ओबेस हेडलाइट्स दिख रहे हैं, ठीक है। और इतनी ज़्यादा मोटर्स होने के कारण सारा का सारा इन्वायरमेंट जो है वो डस्टी हो गया है। तो अब आगे का सीन जो कि सेकंड पार्ट है, ये तब शुरू होता है जब पोइट अपने घर पहुंचता है। वो कहता है कि मैं थका हुआ अपने घर पर वापस आया। आते ही क्या उसे महसूस होता है कि my face pressed against the window of expectation, मतलब जब मैं अपने घर पहुंचा तो मैंने जैसा इमेजिन किया हुआ था, जैसी मेरी एक्सपेक्टेशंस थी, चीज़ें बिल्कुल उसके अलग थी, ठीक है। जैसा एक्सपेक्ट किया था उससे कहीं अलग हकीकत थी, जिसे उन्होंने लिखा है कि my face pressed against the window of expectation. फिर मैं घर की सीढ़ियां चढ़ने लगा तो मैं घर के बाहर पड़े मैट पर लड़खड़ा गया। फिर जब मैं घर की चाबी ढूँढने लगा घर के ताले को खोलने के लिए, लॉक को खोलने के लिए, तो मुझे ऐसा महसूस हुआ कि चाबी मेरी हथेली में ही सो गई है। कहने का मतलब है कि सब कुछ ऐसा लग रहा था जैसे सब कुछ अनजान अनजान हो। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि इन लाइंस में जो शायद आप भी फील कर पा रहे होंगे कि आप अपने घर आते हो और आपको सब कुछ अनजान सा लगे, एकदम ऐसा फील होता है जैसे याददाश्त ही चली गई हो। मैं किसी बिल्कुल नई जगह पर आ गया हूँ जहाँ पर मुझे मतलब जिसके बारे में मुझे कुछ पता ही नहीं है। ठीक है, तो ये इसके सेकंड सीन के अंदर है जब वो अपने घर पे पहुँचता है और उसके बाद ये सारी चीज़ें उसे महसूस होती हैं। अब नेक्स्ट लाइंस हैं थर्ड सिचुएशन की, जब वो अपनी ही लैंग्वेज को बहुत अलग और अनजान महसूस करता है। इस स्टेंजा में पोइट बेसिकली कह रहा है कि ये जो लास्ट रिफाइनमेंट हुई है स्पीच के अंदर में, यहाँ पे स्पीच से इसका मतलब तमिल लैंग्वेज से है और रिफाइनमेंट का मतलब है कि जो भी चेंजेस हुए हैं उसकी मदर टंग के अंदर में जो भी चेंजेस हुए हैं बेसिकली। तो रिफाइनमेंट इन स्पीच का मतलब है कि जो भी तमिल लैंग्वेज के अंदर में इस समय जो भी चेंजेस हुए हैं, मतलब कि उसके दिमाग में तो कोई और तमिल लैंग्वेज थी जिसे वो बोला करता था, जिसे वो सुना करता था, जिसे वो पढ़ा करता था। अब इतने सालों बाद जब वो इंडिया वापस आया है तो उसे अलग ही तमिल महसूस हो रही है। ठीक है, उसे ऐसा लग रहा है कि अब उसकी भाषा भी उसकी नहीं रही। होता क्या है कि जब वो इंडिया आता है तो उसे महसूस होता है कि ये जो लास्ट रिफाइनमेंट हुई है स्पीच की, मतलब कि उसकी मदर टंग यानी तमिल में जो भी कुछ चेंजेस आए हैं, उसने पोइट को ऐसा फील करा दिया कि अब वो जो ये सोच कर आया था कि अपनी मदर टंग के अंदर में काम करेगा, उसमें पोइट्रीज लिखेगा, ठीक है, उसकी मदर टंग जो कि बहुत रिच हेरिटेज को रिप्रेजेंट करती थी, उसके दिमाग में तो यही था कि जो मेरी तमिल लैंग्वेज है, क्योंकि आप तमिल, आप जब भी लिटरेचर को पढ़ोगे तो आपको उसके अंदर में तमिल लिटरेचर का एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस वहाँ पे आपको फाइंड होगा, आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें मिलेंगी। तमिल लिटरेचर बहुत ही ज़्यादा रिच और हेरिटेज को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो उसने यही सोचा था कि, कि जो मेरी मदर टंग है जो कि बहुत रिच हेरिटेज को रिप्रेजेंट करती है उसमें BAPOEMS लिखूंगा, बट अब ऐसा पॉसिबल नहीं लग रहा था उसको। वो बा-, इसलिए बाकी लोगों को एडवाइस करता है कि अगर तुम्हें, अ, तमिल लैंग्वेज पढ़नी है तो एज ए स्क्रिप्चर तुम न्यूज़पेपर को रेफर करो, पुरानी स्क्रिप्चर्स में पढ़ के तुम्हें कुछ भी नहीं मिलेगा क्योंकि जो तमिल लैंग्वेज थी वो अब चेंज हो चुकी है, ठीक है। वो तमिल लैंग्वेज जो कभी रिच द्रविडियन हेरिटेज को रिप्रेजेंट करती थी, आज एडवर्टीजमेंट की लैंग्वेज बन गई है और बहुत डिल्यूट हो गई है, ठीक है। और पोइट को भी ऐसा लगता है कि उसकी लैंग्वेज की जो प्रॉब्लम है, क्योंकि अब उसे तमिल लैंग्वेज ही समझ नहीं आ रही है, तो ये बेसिकली लैंग्वेज उसकी क्या हो गई, प्रॉब्लम हो गई, क्योंकि जो लैंग्वेज उसको आती थी अब वो बेसिकली तो वो लैंग्वेज भी नहीं बोल पा रहा है क्योंकि वो इंग्लैंड में बहुत सालों तक रह के आया है। तो सबसे पहले तो प्रॉब्लम ये है कि उसकी जो एक्सेंट है, जो बोलने का तरीका है, वो अब वहाँ के हिसाब से हो गया है।
तो एक प्रॉब्लम ये, दूसरी प्रॉब्लम कि उसे आज के टाइम में तमिलियंस क्या वर्ड यूज़ करते हैं, जो नए नए वर्ड्स उसकी लैंग्वेज के अंदर आ गए हैं, उसे उन वर्ड्स के बारे में भी नहीं पता है, ठीक है, जो कि अब एडवर्टीजमेंट वगैरह में यूज़ होते हैं, कॉमन लोग बोलते हैं, जिस जिस भाषा में बोलचाल वहाँ पे है, तो उसे ये भी नहीं पता है। तो वो यही कह रहा है कि आप न्यूज़पेपर्स को रेफर करो, क्योंकि उसे भी ऐसा लगता है कि उसकी लैंग्वेज की जो प्रॉब्लम है वो न्यूज़पेपर में ही सॉल्व होती है। मतलब उसे आज के वक्त में यूज़ होने वाले वर्ड्स न्यूज़पेपर के थ्रू ही पता चलते हैं। तो अब लास्ट पैराग्राफ है जिसमें हम ये देखेंगे कि इन सब चेंजेस का पोइट पर क्या असर पड़ता है। वो कहता है कि वो अब लाइफ को अनमाइंडफुल यानी कि बेफिक्री से जिएगा। ठीक किस तरीके से? ठीक वैसे जैसे कि एक दिन बिना किसी चिंता के बेफिक्री में रात में कन्वर्ट हो जाता है। आप ये दोनों चीजों को वो कंपेयर कर रहा है, दिन और रात को और अपनी लाइफ को, ठीक है। अब क्या होता है ना कि आप देखना बहुत ही नेचुरल कन्वर्जन होता है, ऐसा तो है नहीं कि, कि दिन का टाइम है, रात होने में उसे बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, ठीक है, बहुत आराम से दिन रात में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, कोई उसमें मेहनत का काम नहीं है, कुछ अलग करने की चीज़ नहीं है, दिन है तो वो रात में कन्वर्ट हो जाएगा, वो नेचुरल है। उसी तरीके से वो कह रहा है कि वो अपनी लाइफ को भी अनसर्टेनिटी में जिएगा, ठीक, और, और, अ, अपनी लाइफ को अनमाइंडफुल तरीके से जिएगा, यानी कि बेफिक्री से बिना किसी टेंशन के जिएगा, ठीक वैसे ही जैसे बिना किसी टेंशन के बिना किसी फिक्र के दिन रात में बदल जाती है। वो अपने दिल को वैसे ही बाहर निकाल देगा जैसे कि अपनी जेब को कोई अंदर से बाहर करता है, ठीक है, जैसे अपनी जेब को कोई अंदर से बाहर करता है, मतलब कि वो एकदम अपनी एक्सपेक्टेशंस को जो कि वो भारत लेकर आया था अपने दिल से ऐसे बाहर निकाल दे कर देगा जैसे कि कोई अपने जेब से, जैसे कोई अपनी जेब को इनसाइड आउट करता है, ठीक है। यहाँ पे भी वो दो चीजों को कंपेयर कर रहा है, ठीक है, अपनी टेंशन को दिल से बाहर निकालने को, अपनी एक्सपेक्टेशंस को दिल से बाहर निकालने को और अपने जेब को इनसाइड आउट करने को, ठीक है। वो ये दिखाना चाह रहा है कि कितनी आसानी से या कितनी तेजी में वो अपने एक्सपेक्टेशंस को अपने दिल से बाहर निकाल देगा, अपने माइंड से बाहर निकाल देगा, ठीक है। और वो सोचता है कि वो इसी तरीके से कंटेंट के साथ यानी कि सेटिस्फेक्शन के साथ वो अपनी लाइफ को आगे अनसर्टेनिटीज में जिएगा। और उसे लास्ट तक कहीं ना कहीं यह महसूस हो जाता है कि भैया ये होम कमिंग कभी भी, अ, परफेक्ट या प्रॉपर होम कमिंग नहीं होती है। आप अगर एक जगह से कहीं दूसरी जगह चले गए तो आप वापस उस जगह पे एज इट इज़ नहीं आ सकते। जैसे कि अब पहले ये इंग्लैंड गया, इंग्लैंड के अंदर उसे शुरू शुरू में रहने में दिक्कतें आई, जब वो वहाँ के हिसाब से सेटल हुआ, उसे इंडिया आना था तो वो इंडिया आया, तो वहाँ पे अब इसे इंडिया में भी रहने में दिक्कत आ रही है। उसे इंडिया, पहले उसे इंग्लैंड अपना घर नहीं लग रहा था, अब वो जब इंडिया आया है तो उसे अब इंडिया अपना घर नहीं लग रहा है, ठीक है। तो ये बेसिकली इस poem के अंदर था। आशा करता हूँ कि आपको ये poem समझ आई होगी और इसी तरीके से हमें मोटिवेट करने के लिए और इस चैनल के साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करना मत भूलना। Thank you, thank you, have a nice day.